Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम सिंप्लीफिकेशन यानी सरलीकरण के क्वेश्चन, जो कि यहाँ पे हमें पहला क्वेश्चन दे रखा है नौ बट्टे तेरह डिवाइडेड बाई अठारह बट्टे छब्बीस डिवाइड बाई नब्बे बट्टे बावन। आपको सभी को मालूम होगा कि इस प्रश्न को कैसे करेंगे, यानी कि नौ बट्टे तेरह है। हमेशा याद रखना कि इस तरीके से कोई भी प्रश्न हो तो ये जो डिवाइड वाली संख्या है इसको गुना में बदल लो। डिवाइड वाले साइन को गुना में जब हम बदलते हैं तो ये जो संख्या होती है बाद वाली ये पलट जाती है, यानी कि 26 तो ऊपर चला जाएगा और 18 नीचे आ जाएगा। अब इसको भी हम गुना में बदलेंगे तो ये संख्या भी पलट जाएगी, यानी कि बावन ऊपर चला जाएगा और 90 नीचे आ जाएगा। अब डिवाइड से साइन हो गया हमारा गुना में, अब कटना आसान हो गया। जैसे कि मैं नौ एकम नौ, नौ दूनी का अठारह कटा लूंगा, इसे कट गया कि नहीं कट गया, अठारह कट गया। तेरह दूनी का छब्बीस कटा दूंगा, कट गया। दो से दो कटा दूंगा, कट गया कि नहीं कट गया, सब कुछ कटा। इसे भी कटा दो भाई, दो से कटेगा ये छब्बीस बार में और दो से इसे कटा दूंगा पैंतालीस बार में। तो छब्बीस के बटे में पैंतालीस आया, किधर है छब्बीस के बटे में पैंतालीस, सी ऑप्शन में है। यही हमारे प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे सभी की समझ में बात। तो गुणाओं की संख्या में देखिए हमेशा याद रखना कि डिवाइड में है तो गुना की संख्या में जब भी चेंज करेंगे तो संख्या को पलट देंगे। क्लियर, आसानी से काटना हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 50 प्लस जीरो दशमलव पांच गुने बीस डिवाइडेड बाई जीरो दशमलव सात बराबर क्या। देखिए 50 प्लस ये जो दशमलव है मैं इसको हटाऊंगा तो दशमलव के स्थान पे वन आ जाएगा और दशमलव के बाद एक संख्या है तो एक जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया पांच के बटे में दस, पांच के बटे में दस हो गया गुने बीस, ठीक, डिवाइडेड बाई यहां भी बिल्कुल वैसे ही होगा, दशमलव को हटाएंगे तो दशमलव के स्थान पर बना जाएगा और दशमलव के बाद एक संख्या तो एक जीरो, तो ऊपर हो गया सात बटे में दस, यानी कि सात के बटे में ये दस हो गया। ठीक है, चलिए अब सॉल्व करेंगे हम इसको। दस दूने का बीस, पांच दूने का दस, तो ये हो गया आपका पचास प्लस पूरे को सॉल्व करने के बाद कितना आया दस काटने के बाद, ठीक है, डिवाइडेड बाई सात बट्टे दस है ये आपका। पचास और दस को मैं जोड़ूंगा तो साठ हो जाएगा, फिर उसके बाद में बाहर है डिवाइडेड बाई सात के बटे में दस, यही तो है। चलिए साठ, अब इस डिवाइड को मैं गुना में चेंज करूंगा तो मैंने क्या बताया संख्या पलट जाएगी, दस ऊपर आ जाएगा बटे में आपका सात आ जाएगा। अब साठ का गुना दस से करूं तो ये हो जाएगा छह सौ, डिवाइड में है आपका सात, अब सात से कटा दूं, सात अट्ठे छप्पन, चार बचेगा चालीस, ठीक है, सात पंजे पैंतीस, चालीस में से पैंतीस कट गया, पांच बचेगा, जाएगा नहीं, दशमलव जाएगा पचास। ठीक है, अब एक चेक करो कि पिचासी दशमलव किस में आ रहा है, पिचासी दशमलव यहां आ तो गया, सी ऑप्शन सही हो गया भाई। ये हमारा कितना आठ दशमलव पांच, ये आठ सौ सत्तावन दशमलव एक, ये पिचासी दशमलव, तो एक ऑप्शन दे तो रखा, हमारा आंसर आ गया पिचासी दशमलव। आगे चाहो तो सॉल्व कर लो। ठीक है, कितना हो जाएगा यहाँ पे पैंतीस तक चला गया, चार बचेगा, चार में पांच में तो जाएगा नहीं, पचास हो जाएगा, सत्तू सत्तू उनचास, एक बचा, एक में भी नहीं जाएगा, दस हो जाएगा, सात एकम सात, यही तो हो जाएगा निकल के। क्लियर है सभी को, समझ में आ गया। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि x plus Y बराबर उन्नीस और x minus Y बराबर सात, तो x y का मान क्या होगा। X plus y बराबर हमारे पास उन्नीस है और x minus Y बराबर हमारे पास सात है। ठीक है, देखिए प्लस का y minus का y कटेगा, x और x मिलकर के टू एक्स बराबर उन्नीस को सात को जोड़ेंगे छब्बीस, दो से कटा दो छब्बीस को तेरह बार में कटेगा तो x का मान आ गया भाई तेरह, x का मान तेरह आ गया। अब समझ लीजिए हमारे पास x plus y बराबर उन्नीस है, यही तो है, x का मान मेरा तेरह है, x का मान तेरह है तो भाई y का कितना होगा, y का छह होगा, तभी तो दोनों को जोड़ने पर उन्नीस मिलेगा। मुझे दोनों संख्याएं पता चल गई, x और y दोनों का मुझसे x और y का गुना पूछा है, x और y का गुना, तो x मेरे पास तेरह है, ठीक है, y छह है, दोनों का गुना पूछा है तो तेरह का गुना छह से कर देंगे सेवेंटी एट, अठहत्तर होता है, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका। क्लियर हुई बात। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है साठ गुने पांच गुने बारह बट्टे एक सौ अस्सी फिर बट्टे में तीन, इस तरीके से संख्या दी गई है। अब पूछ रहा है कि यहां पे क्या आएगा। ठीक है, देखिए याद रखना कभी भी साठ गुने पांच इस तरीके से कोई भी संख्या हो, गुने का बारह है, ये जो तीसरी संख्या है ना नीचे, ये गुने में ऊपर आ जाती है यहाँ, तो बारह के गुने में आ जाएगा तीन, बारह के गुने में आ जाएगा तीन, बटे में रहेगा एक सौ अस्सी। ठीक है, ये रहेगा बटे में, ये तीसरी संख्या गुने में ऊपर पहुंच जाती है। इतनी समझ में आ गई बात, जब इतनी समझ में आ गई फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं, फिर तो समझ लीजिए सब कुछ खत्म हो गया, प्रश्न ही खत्म हो गया। कटाएंगे तीन छिक्के अठारह और एक ही जीरो, यानी कि साठ बार में गया, बारह पंजे साठ, पांच से कट गया पांच, बचा कितना साठ, बस साठ बचा है, यही हमारा आंसर हो गया। ठीक है, साठ हमारा पहले ही ऑप्शन में है, यही हमारे प्रश्न का सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सात सौ चौसठ गुने क्वेश्चन मार्क डिवाइडेड बाई दो सौ पचास बराबर तीन सौ बयासी। चलिए सॉल्व करते हैं इसको।
सात सौ चौंसठ गुने क्वेश्चन मार्क डिवाइडेड बाई कितना है, डिवाइड बाई दो सौ पचास, यानी कि डिवाइड कितने से करना है, दो सौ पचास से, बराबर कितना है, तीन सौ बयासी है, यही तो दे रखा है। अब देखिए सात सौ चौंसठ, सात सौ चौंसठ, ठीक है, गुने क्वेश्चन मार्क। अब देखिएगा ये जो बटे में संख्या होती है इधर से गुना हो जाता है इसका, देखिए तीन सौ बयासी में गुना हो जाएगा दो सौ पचास का, ठीक है। अब देखिएगा इधर ये क्वेश्चन मार्क रहा, तीन सौ बयासी गुने दो सौ पचास, और ये गुना वाली संख्या किधर आ जाती है, बटे में आ जाती है, तो सात सौ चौंसठ आपका बटे में आ गया। तीन सौ बयासी से सात सौ चौंसठ दो बार में पूरा पूरा कट जाएगा, और दो से कटाऊंगा मैं दो सौ पचास को तो ये एक सौ पच्चीस में कट जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कितनी आ गई, एक सौ पच्चीस आ गई। इसका मतलब यही तो है आपके प्रश्न का सही जवाब एक सौ पच्चीस, सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा आपका। ये आपका प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। क्लियर हुई बात। चलिए अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बारह माइनस, अब देखिए इस तरीके का प्रश्न जब भी कभी दिया जाता है तो आपको बोर्ड मास के नियम याद होंगे, बोर्ड मास के अकॉर्डिंग ही सॉल्व होगा। तो सबसे पहले इस वाले ब्रैकेट को हम सॉल्व कर लेते हैं। छह में से तीन जाएगा तो इस ब्रैकेट का मान आ गया तीन। चलिए इधर लिख देता हूं मैं, इस पूरे ब्रैकेट का मान तीन आ गया। चलिए ठीक है, सॉल्व करते हैं। बारह माइनस छब्बीस माइनस दो प्लस पांच गुने तीन, यही तो है, दो प्लस पांच गुने तीन, यही तो दे रखा है आपको, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करेंगे तो तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह में जोड़ दो जोड़ देंगे तो सत्रह, तो बारह माइनस छब्बीस माइनस इसका पूरे का मान आ गया सत्रह, ठीक है, सत्रह आ गया, क्योंकि यहाँ पे मैंने तीन का गुना पांच से कर दिया पंद्रह, पंद्रह में दो जोड़ दो सत्रह, तो ये छब्बीस माइनस सत्रह आ गया। अब देखिए बारह माइनस छब्बीस में से मैं जब सत्रह को माइनस कर दूंगा तो कितना बचेगा, छब्बीस में सत्रह जाएगा नौ बचेगा, तो बारह में से नौ कटा देंगे, बारह में से नौ कटा देंगे, आपका आंसर कितना आ जाएगा भैया, तीन आ जाएगा। आपका आंसर कितना आ जाएगा, तीन, जो कि हमें सी ऑप्शन में दिया गया। तो आपको इस तरीके का प्रश्न कभी भी मिलेगा तो आप उसे करने से बिल्कुल नहीं डरेंगे, करेंगे, क्योंकि तरीका हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। आसानी समझ में आ गया तो आपको क्या करना है, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना है, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।